कुछ हफ्ते पहले न्यूज आई थी कि इंडिया ने यूनाइटेड किंगडम को बीट कर दिया है to become the fifth largest economy in the world. Nominal GDP की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ। और आपने सोचा होगा यूके ने ज्यादा कुछ रिएक्ट नहीं किया इस पर, परहैप्स ये लोग इसको इतना इंपॉर्टेंस दे नहीं रहे। नहीं, देखिए यूके ने क्वाइटली इसको बहुत इंपॉर्टेंस दी है। ऑब्वियसली इस बात को लेकर वो ज्यादा ओपनली बोलेंगे नहीं क्योंकि उनके लिए काफी एम्बेरसिंग बात है कि जिस कंट्री पे उन्होंने इतने अत्याचार किए वो उनसे आगे निकल गया। मगर आप रिसेंटली देखोगे तो यूके के मीडिया ने ये बात अब एडमिट करनी स्टार्ट कर दी है कि इंडिया चुपचाप एक क्लेम रख रहा है to become the economic super power. ये लोग यहाँ पर इंडिया को पांचवें स्थान पर देखकर इतना सरप्राइज नहीं है, उल्टा ये अब बात कर रहे हैं भविष्य की कि इंडिया कहाँ बढ़ने जा रहा है। यूके का मीडिया ओपनली कह रहा है कि बहुत ही जल्द 2030 के आसपास इंडिया दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा और ऐसे टाइम में यूके के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडिया के साथ इनके रिलेशंस बहुत स्ट्रांग हो।